Hello guys, welcome back to teams for in YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू करने वाले हैं Polish Basketball League का मैच जो कि होने वाला है जो ट्रेफल सपोर्ट और यहाँ से एनविल व्लोसविक के बीच में। सो, इसी के हम जो एक Analysis करेंगे, इन शॉर्ट सारे प्लेयर्स के बारे में स्टैट्स देखेंगे, उसके बाद जो इसकी Dream11 एक ड्राफ्ट टीम भी बनाएंगे जिसको हम आगे प्रोसेस करेंगे लाइनअप्स अनाउंस होने के बाद ऑफिशियली। तो ये सब कुछ जो है आपको स्टैट्स बेस पे ग्रैंड लीग्स में काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट वीडियो बन सकता है, तो ज़रूर जो है वीडियो को ध्यान से और जो है गौर से देख लेना, ताकि आप जब टीम बनाने की कोशिश करें, आप टीम फॉर्मेशन करें तो उस समय आपको पता हो कि आप किस प्लेयर को किस वजह से पिक कर रहे हैं। ओके, सो ज़रूर जो है देख लेना, स्टैट्स काफ़ी सारे हैं, लास्ट के पाँच पाँच मैचेस के मैंने पूरे जो है यहाँ पे आपको स्टैट्स डाल रखे हैं, तो ज़रूर जो पूरा एंड तक वीडियो को वॉच करना। और एट the end अगर पसंद आता है वीडियो, because पहला वीडियो मैं एफर्ट डाल रहा हूँ बास्केटबॉल के लिए, अगर आप सपोर्ट सही से शो करते हो तो ज़रूर जो है मैं कंटिन्यू और रेगुलर वीडियोस आपके लिए अपलोड किया करूँगा। चाहे आप कोई भी आ, लीग के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, एनबीए हो या पोलिश हो या सीबीए, जो भी आपको सही लगे आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं कमेंट्स में। उसी लीग के ऊपर में जो भी आप मैचेस बताएंगे उस लीग पे मैं काम करके आपके लिए बास्केटबॉल की वीडियोस भी लाऊंगा। मेरे को उतना नॉलेज नहीं है जितना कि आप कह सकते हैं, मैं एक्सपर्ट तो नहीं हूँ बास्केटबॉल में, लेकिन हाँ स्टैट्स तो मेरे को काफ़ी हद तक समझ आ जाते हैं और उसी को मैं आप तक समझाने की कोशिश करूँगा। ओके, सो मैच जो होने वाला है वो एटीन्थ राउंड का मैच है, जहाँ पे ये स्टेज लीग स्टेजेस का मैच है। ओके, और यहाँ पे जो मैच होने वाला है वहाँ पे होम टीम जो होगी वो यहाँ से सपोर्ट, जो सपोर्ट या स्पोर्ट जो भी टीम है, ओके स्पोर्ट टीम कहेंगे हम इसको, और ये वाली टीम को हम जो है एनविल करके बुलाएंगे, जो कि यहाँ से व्लॉकलेविक जो इनका नाम दे रखा है Dream11 में, उन वो टीम को हम यहाँ पे एनविल करके प्रोनाउंस करेंगे। Okay, so head to head में कंपैरिजन इनका देख लो क्या अभी तक रहा है कंपैरिजन दोनों टीम्स के बीच में देखा जाए तो बहुत बड़ा मार्जिन नहीं है कहीं पे भी, बस यहाँ पे ना जो छोटा सा जो मार्जिन आता है वो यहाँ पे आता है, ब्लॉक्स और स्टील में आता है थोड़ा थोड़ा मार्जिन। यहाँ पे स्टील करने में थोड़ा जो है आगे नज़र आएंगे आपको। यहाँ से देखा जाए तो स्टील में जो है आपको यहाँ पे व्लॉकलेविक जो एनविल टीम है वो आगे नज़र आएगी, और वहीं पे ब्लॉक में देखेंगे आप तो यहाँ पे थोड़ा आगे जो है आपको सपोर्ट टीम देखने को मिलेगी। उसके अलावा जो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है ऑफेंसिव डिफेंसिव रिबाउंड्स, और अगर कलेक्टिवली देखोगे रिबाउंड्स तो लगभग बराबर के हैं, लेकिन अगर आप सेपरेट करके रिबाउंड्स में देखेंगे तो यहाँ पे थोड़ा जो है आपको डिफरेंस नज़र ज़रूर आएगा। सो ये कुछ जो है अभी तक का हेड टू हेड मैचअप है। बाकी बात करते हैं प्रॉबल लाइनअप्स क्या हो सकती हैं दोनों टीम्स की तरफ से। तो पहले सपोर्ट की तरफ से देख लेते हैं। यहाँ से पॉइंट गार्ड में जो है लूकास कोलेंडा स्टार्ट करेंगे। इनका एवरेज गेम टाइम और एवरेज पॉइंट और यहाँ पे रिबाउंड असिस्ट वगैरह सबके मैंने डाल रखे हैं, तो ज़रूर जो खुद से देख लेना। बाकी यहाँ पे मैं बात करता हूँ शूटिंग गार्ड पे स्टार्ट करेंगे यहाँ से मार्टिनास पोलिकिना पोलिकिनास, जो कि यहाँ से बहुत ही अजीब इनके नाम है, तो ज़रूर जो प्रोनाउंसिएशन में अगर कुछ गड़बड़ हुआ तो ज़रूर जो देख लेना। बाकी सेंटर से यहाँ से डिमनिक ओनिजैक स्टार्ट करेंगे, then उसके बाद यहाँ से पावेल लियोन्सकी हैं जो कि पावर फॉरवर्ड से स्टार्ट करेंगे। स्मॉल फॉरवर्ड में आपको टीजे हाउस देखने को मिलेंगे स्टार्ट करते हुए।
अगर यहाँ से बेंच की बात करी जाए तो पॉइंट गार्ड पे आपको कैरोल देखने को मिलेंगे, जो कि ठीक ठाक गेम टाइम अचीव कर लेते हैं और बहुत ही बढ़िया प्लेयर हैं। अगर देखा जाए तो 12 पॉइंट्स यहाँ पे सबसे बढ़िया इनका जो है पॉइंट्स पर गेम का एवरेज निकल के आता है। रिबाउंड्स भी ठीक ठाक मार लेते हैं, वैसे पॉइंट्स के लिए ही ज़्यादा ये जाने जाने वाले हैं। ओके, शूटिंग गार्ड में देखा जाए तो यहाँ से मिकाल कोलेंडा है, जो कि स्टार्ट नहीं करेंगे लेकिन बेंच से स्टार्ट करेंगे। ये भी अच्छा खासा जो है गेम टाइम कंज्यूम कर लेते हैं, 22.8 मिनट्स पर गेम ये जो है एवरेज निकालते हैं। सेंटर से जो बैकअप होने वाले हैं वो यहाँ पे डोरियस मोटन है, जो ये भी ठीक ठाक जो है गेम टाइम अचीव कर लेते हैं। तो इस जो स्क्वाड में ना पर्टिकुलर टीम में कोई भी एक प्लेयर जो है कंटिन्यूसली ज़्यादा देर तक जो है कोर्ट पे नहीं बना रहेगा, तो ज़रूर जो है रोटेशन में सब प्लेयर रहेंगे। तो ध्यान देना इस टीम से जब भी आप प्लेयर्स पिक करो तो उनका एवरेज गेम टाइम आप 20 से 25 मिनट का ही मान के चलो। अगर मैक्स टू मैक्स खेले तो 25 मिनट खेलेंगे, वरना जो है वो 20 मिनट से कम भी खेल सकते हैं। ओके, प्रॉबिलिटी है। पावर फॉरवर्ड में देखा जाए तो वाइटली यहाँ से कोवालेंको खेलेंगे पावर फॉरवर्ड में जो बेंच से आएंगे, और स्मॉल फॉरवर्ड में नूनी ओमेट। ये प्लेयर ना आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए मस्ट have player है, ज़रूर आगे बताऊंगा क्यों किस लिए। इनके रिसेंट का परफॉर्मेंस आप देखेंगे Dream11 में इनके ज़रूर जो है जीरो पॉइंट्स आपको शो करेंगे और सिलेक्शन परसेंटेज इतना कम है कि आप जो है यहाँ पे दंग रह जाएंगे। तो ज़रूर जो है ध्यान देना, जब इनका आप परफॉर्मेंस देखोगे रिसेंट मैचेस में, उसके बाद आप ज़रूर जो खुद इनको पिक करेंगे ग्रैंड लीग्स के लिए। अभी बात करते हैं यहाँ से व्लॉकविक की तरफ से यहाँ पे आपको क्या स्टार्टिंग फाइव देखने को मिलेगी। पॉइंट गार्ड पे यहाँ से रोटनी क्लार्क स्टार्ट करेंगे, 26 मिनट का इनका एवरेज गेम टाइम है। उसके बाद यहाँ से शूटिंग गार्ड पे यहाँ से आपको जेमोन्स्की देखने को मिलेंगे, प्राजिलाउ जेमोन्स्की हैं। उसके बाद यहाँ से सेंटर से रैडिक देखने को मिलेंगे, एविका रैडिक। देन उसके बाद यहाँ से आपको पावर फॉरवर्ड से वेलेरी लिकोडी देखने को मिलेंगे। देन उसके बाद यहाँ से स्मॉल फॉरवर्ड में इवान अल्मीडा देखने को मिलेंगे। ओके, सो यहाँ पे इनके टीम में सबसे ज़्यादा अगर स्टार्टर्स में से ज़्यादा टाइम कोर्ट पे बिताने वाले प्लेयर हैं तो वो इवान अल्मीडा हैं, जो अच्छे खासे जो है ब्लॉक्स और स्टील कर लेते हैं। ओके, ये हाइट में बहुत अच्छे हैं और ये अच्छे अच्छे खासे जो है ब्लॉक और स्टील निकाल लेते हैं। और एवरेज पॉइंट्स देखो बहुत बढ़िया है, दोनों टीम्स में कंपेयर करो तो सबसे बढ़िया एवरेज पॉइंट स्कोर करते हैं। और रिबाउंड्स भी बहुत तगड़े हैं, यहाँ पे सेवन पॉइंट नाइन रिबाउंड्स का जो है इनका टोटल जो है निकल के आता है। और यहाँ पे देखो रेडिक, ये टीम ना डिफेंस के लिए बहुत अच्छी जानी जाएगी। बस देखा जाए तो ये बहुत नीचे हैं रैंकिंग में, लेकिन ये दो प्लेयर जो है इनके डिफेंस में बहुत ही ज़्यादा बैकबोन की तरह काम करने वाले प्लेयर हैं। रिजर्व में देखेंगे पॉइंट गार्ड पे आपको एंड्रेस प्लूटा देखने को मिलेंगे। उसके बाद यहाँ से शूटिंग गार्ड में देखने को मिलेंगे टुमा टोमाजोस्की। देन उसके बाद यहाँ से सेंटर से देखने को मिलेंगे सुलीमा। देन उसके बाद पावर फॉरवर्ड में देखेंगे शॉन जोन्स हैं। उसके बाद स्मॉल फॉरवर्ड में आपको आर्टूर यहाँ से जो है मिलाजरेक देखने को मिलेंगे। ओके, सो इनके बेंच से ना ज़्यादा टाइम कंज्यूम करने वाले कोई प्लेयर नहीं है। ओके, सो जो इनके स्टार्टर्स होने वाले हैं वही मैक्स टू मैक्स यहाँ पे अपना टाइम जो है कोर्ट पे सेंड करेंगे। तो यहाँ इधर से जो व्लॉकलोविक की टीम की तरफ से आप देखोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा जो स्टार्टर करेंगे ना उन्हीं पे जो है पंट लेने की कोशिश करना। बेंच से इक्का दुक्का प्लेयर हैं जिनके ऊपर आप जो है यहाँ से पंट ले सकते हैं। ओके, ये दो प्लेयर हैं जिनके ऊपर आप पंट लेना चाहें तो बिल्कुल ले सकते हैं। स्टैंडिंग्स की बात करते हैं, अभी टीम्स ने अभी परफॉर्मेंस क्या किया है। स्पोर्ट अभी जो है यहाँ पे सेवेंथ रैंक पे है। ओके, हैश टैग सेवन मतलब सेवेंथ रैंक पे है ये। और यहाँ पे इन्होंने टोटल 18 मैचेस खेले हैं, उसमें से 11 जीते हैं, 7 हारे हैं। और होम और जो है इनका रिकॉर्ड देख लो, होम वेन्यू इनका जो रिकॉर्ड है वो 5 विन 5 लॉस के साथ जो है होम वेन्यू पे अभी तक रिकॉर्ड बनाए हुए हैं। एवरेज पॉइंट स्कोर्ड और एवरेज पॉइंट कंसीड या लीक जो भी हो वो आप देख लो, यहाँ पे 84 पॉइंट से स्कोर करते हैं, 84 पॉइंट्स के आसपास जो है हर मैच में स्कोर करते हैं। और कंसीड 76.5, यानी यहाँ पे ज़्यादा जो है ये कंसीड नहीं करते हैं, यानी अपोनेंट्स को ज़्यादा पॉइंट से लीक नहीं करने देते, मतलब गेन करने नहीं देते। ओके, जो एनविल व्लॉकलेविक है वो टीम यहाँ पे जो है फिफ्टींथ रैंक पे है, यानी बॉटम ऑफ द टेबल से सेकंड रैंक पे ये जो है टीम है और बहुत ही नीचे की पायदान की टीम है। यहाँ पे टोटल सत्रह मैचेस खेले जिसमें से सात हारे हैं और यहाँ पे सॉरी सात जीते हैं, दस हारे हैं। ओके, कुल मिला के देखा जाए तो अवे रिकॉर्ड भी कुछ खास नहीं है, एक ही मैच जीता है पाँच में से और चार मैचेस ये हार के आ रहे हैं अवे मैचेस में। Okay, point scored versus point gain जो भी है लीक, ये देख लो आप यहाँ पे 84 पॉइंट यहाँ पे स्कोर करते हैं और कंसीड 85 पॉइंट के आसपास करते हैं, यानी ये ज़्यादा पॉइंट्स कंसीड करते हैं और बहुत ही क्लोज मैचेस ये खेल के जीतते भी हैं तो बहुत ही क्लोज जो है फाइट दे के जीतते हैं। ओके, लास्ट के पांच मैचेस का परफॉर्मेंस इंडिविजुअल प्लेयर टीम्स की तरफ से देख लेते हैं। तो यहाँ पे स्पोर्ट ने लास्ट के पांच मैचेस में एक लॉस किया है, चार विन किए हैं और रिसेंट मैच इनका जो था वो पॉल फार्मा के अगेंस्ट था, जहाँ पे इन्होंने 92 117 से विन किया है। ओके, ये विन है, जैसे राइट मार्क है तो ये विन है और यहाँ पे अगर ऐसा वाला मार्क आया तो ये जो है लॉस रहेगा। ओके, तो देखते हुए चलना प्लेयर्स का परफॉर्मेंस है, मैं आपको नीचे जब मैं समरी दिखाऊंगा उसी टाइम पे बताऊंगा। फर्दर ना अभी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, इमेजेस अगर आपको क्लियरली शो नहीं हो रहे हैं और यहाँ पे आप, आपको रीड करने में कोई दिक्कत आ रही है तो एक बार वीडियो डाउनलोड कर लो, उसके बाद आप वॉच कर सकते हो। आप आराम से जो है यहाँ पे थाउजेंड एटी पी में इसको मैंने शूट किया है, पिक्सल्स काफ़ी हाई रखा है मैंने, तो ज़रूर जो है आपको अगर यहाँ पे सीधा शो नहीं हो रहा है तो या तो डाउनलोड करके देखो या वेबसाइट से ब्राउज़ करो, वहाँ पर आपको एकदम क्लियरली जो है वो एच डी क्वालिटी में ब्राउज़ होने का ऑप्शन आ जाएगा। ओके, सो यही एक मैच है जो इन्होंने लॉस किया है, जो कि इन्होंने जो है पोनिया के अगेंस्ट जो है यहाँ पे लॉस्ट किया है। उसके अलावा जो भी मैचेस हैं वो लास्ट के पांच मैचेस में चार मैचेस ये विन करके आ रहे हैं। ओके, सो आगे बढ़ते हैं, यहाँ से व्लॉकलेविक की टीम की तरफ से देखते हैं, दो विन हैं और तीन लॉस हैं, तो यहाँ पे बहुत ही मिक्स फॉर्म के साथ ये लास्ट के पांच मैचेस में आ रहे हैं। मोस्ट रिसेंट मैच भी हार के आ रहे हैं, मोस्ट रिसेंट सेकंड मैच भी हार के आ रहे हैं। और ये देखो यहाँ पे आप देखेंगे ये वाला नाम हटा दो। यहाँ देखो ये यहाँ पे आप कहेंगे ये एक होम मैच है और ये होम मैच है, वो होम मैच में उतना कुछ खास नहीं किया। यहाँ पे भी होम मैच है लेकिन स्लाक के अगेंस्ट थोड़ा बढ़िया परफॉर्मेंस है। ओके, परफॉर्मेंस वाइज देखते चलेंगे। नीचे जो है हम समरी इसके बारे में बात करेंगे। ओके, अभी ज़्यादा हम प्लेयर्स के ऊपर फोकस नहीं करेंगे, नीचे जाके हम प्लेयर्स के ऊपर मैं आपको बता देता हूँ फिल्टर करके कि क्या कुछ वो शॉर्ट लिस्टेड प्लेयर हैं जो यहाँ पे परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। ओके, देन यहाँ पे ये होम मैच है, देन यहाँ पे ये होम मैच है। ओके, सो कुल मिला के लास्ट के पांच मैचेस में ये ज़्यादातर मैचेस होम मैचेस खेल के आ रहे हैं। हेड टू हेड में बात करते हैं, लास्ट के पांच हेड टू हेड मैचेस का रिजल्ट एक बार देख लेते हैं। <clears throat> ये होम मैच था एनविल व्लॉकलविक के होम पे। यहाँ पे जो है यहाँ से विजिट करते हुए ट्रेफल स्पोर्ट ने जो है यहाँ पे विन किया था। ओके, कुल मिला के दोनों टीम्स की तरफ से परफॉर्मेंस भी मैंने आपके सामने डाल दिया। उससे पहला एक मैच था जहाँ पे नाइन्थ फरवरी का मैच है, यहाँ पे होम वेन्यू पे देखो यहाँ पे थोड़ा आ, जो टर्निंग पॉइंट आता है वो यहीं पे आता है। ट्रेफल स्पॉट यहाँ पे होम वेन्यू पे खेल रहे हैं, 64 इन्होंने बनाया, 77 पॉइंट्स इन्होंने बनाया, यानी यहाँ पे अवे टीम विन कर गई। आगे चलते हैं, जब यहाँ पे होम मैचेस होंगे ना आगे देखेंगे, ये देखो अवे मैच में विन कर रहे हैं। ओके, बहुत क्लोज फाइट है लेकिन विन कर रहे हैं, और यहाँ पे भी बहुत क्लोज फाइट है लेकिन यहाँ पे लॉस करके आ रहे हैं। ओके, ट्रेफल स्पोर्ट। और आगे चलते हैं तो यहाँ पे देखो ये होम मैच आया इनका, फिर से ट्रेफल स्पोर्ट का होम वेन्यू पे खेल रहे हैं। 82 इन्होंने बनाया, 92 इन्होंने बनाया और यहाँ पे अवे टीम फिर से विन कर गई। सो ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो यही बात रहेगी कि यहाँ पे जब ये दो मैचेस जो पांच के रिसेंट मैचेस में से दो बार यहाँ पे होम वेन्यू पे इन्होंने खेले हैं ट्रेफल स्पोर्ट ने, वहाँ पे थोड़ा जो है ये लूज खेलते हुए देखने को मिले हैं। तो मे बी चांसेस हैं यहाँ पे कि ये फिर से रिपीट हो सकता है। तो ज़रूर ग्रैंड लीग में एक या दो कॉम्बिनेशन जो है आप यहाँ पे एनविल व्लॉकलेविक के जो है प्लेयर्स को ज़्यादा रखते हुए कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो, बिकॉज वो आपके लिए कुछ अलग जो है डायमेंशन प्रोवाइड कर देगा और वो आपके लिए एक अच्छा जो है टर्न साबित हो सकता है। आप अगर यहाँ पे पंट लेना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, बिकॉज ज़्यादातर लोग जो है यहाँ पे अच्छी टीम और जो स्ट्रॉन्ग टीम नज़र आ रही है लीडर बोर्ड या जो है पॉइंट सिस्टम है उसमें जो है वो वही टीम को वो फेवर करेंगे। तो ज़रूर आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो ये वाला तुक्का आप आजमा सकते हैं। तुक्का तो नहीं है लेकिन ये लॉजिक है। ओके, सो यही मैं कह रहा हूँ। ओके, <clears throat> जो कंसिस्टेंट प्लेयर्स थे ऊपर हमने जो भी पांच मैचेस चेक किए हेड टू हेड के और रिसेंट मैचेस, उनमें से जो कंसिस्टेंसी नज़र आई वो कुछ इन प्लेयर्स में से नज़र आई, जिसमें से आपको स्पोर्ट की तरफ से मिकाल कोलिंडा, लुकास कोलिंडा और यहाँ से डेरियस मोटन और यहाँ पे नूनी ओमट, तो ये कुछ चार प्लेयर हैं जो बिल्कुल आपके लिए अच्छे साबित हो सकते हैं। तो इनके ऊपर नज़र बनाए रखना, ग्रैंड लीग्स में रोटेशन में ज़रूर इनको रखना। व्लॉकलेविक की तरफ से देखते हैं तो यहाँ पे ईवा एविका इविका रेडिक हैं जो कि आपके लिए बहुत अच्छे ब्लॉक और स्टील और रिबाउंड्स निकालने वाले प्लेयर हैं, तो ज़रूर जो उनको मिस मत करना, ये बहुत बढ़िया प्लेयर हैं। ओके, आपको सेंटर से मिल जाएंगे खेलते हुए। इवान अल्मीडा हैं जो कि आपको पॉइंट गार्ड या शूटिंग गार्ड से देखने को मिलेंगे, तो ज़रूर जो इनको मिस मत करना। बाकी एक प्लेयर थे जिनको जो है अभी स्क्वाड से एक्सक्लूड कर दिया है जो टीम ने, मिकानजी मूरे थे जो कि अभी एज ऑफ now available नहीं है, सो इनको हटा दो। तो यहाँ पर आपके पास ना लियोडजे का जो है लास्ट ऑप्शन बचता है, लिकोडजे या लियोडजे जो भी हैं, इनका जो है आपको लास्ट ऑप्शन बचता है, जो ये अच्छे प्लेयर है। तो ज़रूर जो इन प्लेयर्स के ऊपर ही आपका फोकस रहना चाहिए। सो इनके इर्द गिर्द में आप रोटेशन में ज़रूर जो है अपनी टीम बना सकते हैं। अभी चलते हैं Dream11 पे, फर्दर वहीं पे जो है टीम भी डिस्कस करेंगे। सो मैं अब आपको तीन टीम शो करूंगा, तीन में से मेरा एक स्मॉल लीग कॉम्बिनेशन है, बाकी के दो जो है आप अगर रखना चाहते हैं स्मॉल लीग में, उनमें से कुछ प्लेयर्स को सेलेक्टेड करके आप ज़रूर जो है क्रेडिट्स का मेंटेन आपको कैसे करना है वो मैं आपको बेसिकली दिखाने वाला हूँ। तो बेसिकली ये एक मेरी स्मॉल लीग की टीम है जहाँ पे मैंने पूरे हंड्रेड क्रेडिट्स का जो यूटिलाइज़ किया हुआ है। और मेरे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस में देखो पीपी मेरे रेडिच हैं और यहाँ पर जो मेरे कैप्टन है उसमें से यहाँ से ग्रोजेक की हैं, जो कि यहाँ से आप कह सकते हैं ये जो है काफ़ी हद तक रिसेंट के परफॉर्मेंस में ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रहे थे, तो इनको लिया हुआ है। यहाँ से अच्छे ऑप्शंस में से जो है कोलेंडा होने वाले हैं, लूकस कलेंडा, इनको ले सकते हो, और यहाँ से मिकाल कलेंडा, इनको ले सकते हो। उसके अलावा कुछ ज़्यादा यहाँ पे इस टीम में तो ऑप्शन नहीं है। अभी बाकी बात करते हैं टीम टू में, तो टीम टू में देखो काफ़ी हद तक मैंने यहाँ पे अल्मीडा के ऊपर पंट लिया है, जो कि मैंने कहा था अगर यहाँ से आप लोकलबी की टीम की तरफ से कुछ पंट लेना चाहते हैं तो ये एक प्लेयर है और रेडिच एक प्लेयर है, तो इनके ऊपर ले सकते हो। यहाँ से लियोडजे, ये भी मैंने बताया था, ये भी बढ़िया प्लेयर हैं, तो इन तीनों को मैंने रखा है। और यहाँ पे एज ए क्रेडिट सेवर मैंने यहाँ से मिकाजरेक को रखा हुआ है। उसके अलावा यहाँ पे जो बाकी के मेरे प्लेयर्स हैं वो सपोर्ट की तरफ से काफ़ी बढ़िया प्लेयर परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो उनको मैंने रखा है। S P P P options में जो भी मैंने बोला था वही प्लेयर्स को मैंने रोटेट किया है। सो ये जो फाइनल टीम है ये मेरी स्मॉल लीग की as of now draft team है। ओके, फर्दर जो फाइनल टीम होगी, जो जो आप कह सकते हैं लाइनअप्स के बाद होगी, वो लाइनअप के बाद की टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिलेगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहाँ से आप फटाफट हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको फाइनल टीम आप जो लाइनअप आ जाएगी, लाइनअप अपडेट हो जाएगी, उसके बाद आपको ज़रूर जो वहाँ पे देखने को मिल जाएगी लास्ट के पाँच या चार मिनट में। तो ज़रूर जो ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको फाइनल टीम मिल जाएगी। फर्दर एज ऑफ now आप अगर आप कुछ ड्राफ्ट बना के अगर ज्वाइन करना चाहते हो स्मॉल लीग्स वगैरह, तो ज़रूर जो ये स्मॉल लीग की टीम है इसको आप लगा के ड्राफ्ट करके आप ज़रूर जो स्मॉल लीग्स में ज्वाइनिंग लगा सकते हैं। वीडियो में इन्फॉर्मेशन पसंद आया, हाँ अभी लर्निंग प्रोसेस चालू है मेरा, तो ज़रूर जो है अगर कुछ भी सही लगा या गलत लगा तो ज़रूर जो कमेंट करके बता देना। और ज़रूर जो है अगर पसंद आया कुछ भी स्टैट्स वगैरह प्रेजेंटेशन और कुछ चेंजेस हैं तो वो भी सजेस्ट कर देना। पसंद आया तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब ज़रूर करना, because cricket, football और बास्केटबॉल के आने वाले टाइम में आपको ऐसे ही एनालिटिकल टैक्टिकल वीडियो ज़रूर जो इस चैनल पे देखने को मिलेंगे। सो ज़रूर जो है बस इतना कुछ कर देना और कमेंट ज़रूर करना और फीडबैक ज़रूर देना। ओके, तो इसका मैं इंतज़ार करता रहूँगा। फर्दर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Love three thousand.